बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाएंगे बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार सी एकदम तंदूरी फ्लेवर वाली तंदूरी चिकन सैंडविच की रेसिपी। इसको आप रमज़ान में इफ़्तार के लिए, इफ़्तार की दावतों के लिए बहुत ही आसानी के साथ बनाकर तैयार कर सकते हो। बहुत ही मज़े की, क्रंची और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी ये सैंडविच बनकर तैयार होती है और बिना ओवन और बिना तंदूर के ही ज़बरदस्त सी ये तंदूरी चिकन सैंडविच बनाकर तैयार करेंगे। तो फिर चलिए फटाफट से रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर मैंने आधा किलो की जितना बोनलेस चिकन लिया हुआ है। चिकन के मैंने एकदम छोटे छोटे से टुकड़े किए हैं, देखिए इस तरह से। तो सबसे पहले हम चिकन को मैरिनेट करेंगे। तो इसमें थ्री फोर टीस्पून की जितना नमक ऐड कर लीजिए। नमक जो है वो आप अपने टेस्ट के हिसाब से डालिएगा। एक टीस्पून इसमें पेपरिका पाउडर डालेंगे और इसी के साथ आधा टीस्पून से थोड़ा सा ज़्यादा यहाँ पर मैंने लाल मिर्च का पाउडर ऐड किया है। एक टीस्पून भरकर डालेंगे इसमें भुना कुटा ज़ीरा पाउडर, एक चौथाई टीस्पून हल्दी पाउडर और इसी के साथ इसमें आधा टीस्पून गरम मसाला पाउडर ऐड कर लीजिए। और यहाँ पर मैं आधा टीस्पून काली मिर्च का पाउडर डाल रही हूँ और इसी के साथ इसमें एक टेबलस्पून भरकर तंदूरी मसाला ऐड कर लीजिए। ये ना हो तो आप इसको स्किप कर सकते हो। एक पिंच मैंने इसमें orange red food colour add किया है और एक से दो टेबलस्पून इसमें नींबू का रस ऐड कर लीजिए। और यहाँ पर मैं इसमें तीन चौथाई कप की जितना दही डाल रही हूँ। तो दही जो है वो अच्छा थिक लीजिएगा। और इसी के साथ एक टेबलस्पून इसमें ऑलिव ऑयल ऐड कर लीजिए। आप इसकी बजाय रिफाइंड ऑयल का इस्तेमाल भी कर सकते हो। एक टेबलस्पून भरकर डालेंगे इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट। अब इन सारे मसालों को हम चिकन के साथ अच्छी तरह से मिलाएंगे, बहुत अच्छे से मिक्स करेंगे और उसके बाद हम चिकन को एक घंटे के लिए रखेंगे मैरिनेट होने के लिए। तो इसको फ्रिज में रखिएगा और आप चाहो तो इसको फ़ौरन भी पका सकते हो, क्योंकि हमने चिकन के बहुत ही छोटे छोटे से टुकड़े किए हैं और ये बहुत जल्दी गल जाएंगे। तो इसको रख देंगे एक साइड पर। अब यहाँ पर एक पैन रखा है मैंने गैस पर, इसमें हम एक से दो टेबलस्पून की जितना ऑयल ऐड करेंगे। ऑयल को अच्छे से गर्म कर लीजिए। उसके बाद हम इसमें ये मैरिनेट किया हुआ चिकन ऐड करेंगे। तो चिकन को मैंने एक घंटे के लिए फ्रिज में रख दिया था और चिकन को हम मीडियम टू हाई फ्लेम पर कंटिन्यू स्टर करते हुए भूनेंगे दो से तीन मिनट के लिए, जिससे कि चिकन का कलर भी चेंज हो जाएगा और मसाले जो है वो सारे अच्छे से भुन जाएंगे, इनका कच्चापन भी दूर हो जाएगा और चिकन में से दही में से पानी निकलेगा जिसमें कि हम चिकन को गलाएंगे। और इसके बाद हम चिकन को कवर करके तकरीबन पाँच से सात मिनट के लिए पकाएंगे लो फ्लेम पर। और क्योंकि चिकन के एकदम छोटे छोटे से पीसेस थे वो तो वो बहुत जल्दी गल जाएंगे। अब यहाँ पर देखिए तकरीबन सात मिनट हो गए हैं और चिकन में जो भी पानी था वो भी ड्राई हो गया है और चिकन भी यहाँ पर काफ़ी अच्छे से गल गया है। तो एक से दो मिनट के लिए इसको मीडियम फ्लेम पर भून लीजिए। और यहाँ पर देखिए चिकन काफ़ी अच्छे से ड्राई हो गया है। तो अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और चिकन को हम एक किनारे पर कर लेंगे और सेंटर में इस तरह से जगह बनाकर एक कटोरी रख लीजिए। एक जलता हुआ कोयला इसमें रख करके आधा टीस्पून ऑयल या फिर घी ऐड कर लीजिए। और अब हम इसको कवर कर कर तकरीबन दो से तीन मिनट के लिए कोयले का स्मोक देंगे, जिससे कि बहुत ही अच्छा सा तंदूरी सा फ्लेवर आ जाएगा चिकन में।
और दो से तीन मिनट हो गए हैं तो अब हम ये कोयला इसमें से निकाल देंगे। तो बहुत ज़्यादा आप इसको स्मोक मत दीजिएगा, वरना फिर चिकन में कड़वापन आ सकता है। एक बार स्टर कर लीजिए ताकि स्मोकी फ्लेवर जो है वो सारे चिकन में अच्छी तरह से फैल जाए। अब इसको रख देंगे एक साइड पर ताकि अच्छी तरह से ये ठंडा हो जाए। यहाँ पर मैंने दो वाइट ब्रेड के स्लाइसेस लिए हैं। तो अब हम क्या करेंगे कि एक ब्रेड का स्लाइस ले करके इसके ऊपर हम अच्छी तरह से मायोनीज़ लगाएंगे। तो हर तरफ अच्छी तरह से फैलाते हुए इसकी एक लेयर लगा दीजिए। और इसके बाद ये जो चिकन हमने बना कर रखा हुआ था ये काफ़ी अच्छे से ठंडा हो गया है। तो अब हम इसके ऊपर तीन से चार टेबलस्पून भरकर चिकन रखेंगे। तो इस तरह से चिकन को डाल करके चिकन को भी अच्छी तरह से हर तरफ फैला दीजिए, हर तरफ चिकन को स्प्रेड कर दीजिए। तो चिकन जो है वो आप अपनी पसंद के हिसाब से कम या ज़्यादा डाल सकते हो। यहाँ पर मैंने थोड़ा सा चेदर चीज़ लिया हुआ है, वो हम इसके ऊपर डालेंगे। तो यहाँ पर आप अपनी पसंद का दूसरा कोई चीज़ जैसे कि मोज़रेला चीज़, प्रोसेस चीज़ भी डाल सकते हो। चीज़ को आप टोटली स्किप भी कर सकते हो। चीज़ डालने के बाद हम इसके ऊपर इस तरह से कुकुम्बर के स्लाइसेस रखेंगे। और इसी के साथ यहाँ पर मैंने थोड़े से टमाटर के स्लाइसेस किए हैं, वो भी इसके ऊपर इसी तरह से अरेंज कर लेंगे। तो आप अपनी पसंद का कोई भी वेजिटेबल यहाँ पर ऐड कर सकते हो। थोड़े से ऑनियन के स्लाइसेस है इस तरह से रिंग्स में कटे हुए, वो भी मैं इसमें डाल रही हूँ। और दूसरे ब्रेड के ऊपर हम थोड़ा सा मायोनीज़ लगाएंगे और इस ब्रेड को भी इस तरह से अरेंज कर लीजिए। अब हमारा सैंडविच तैयार है ग्रिल होने के लिए। देखिए कितना मज़े का और ज़बरदस्त लग रहा है ये अब से ही। तो चलते हैं इसको ग्रिल करने के लिए। तो यहाँ पर मैंने एक ग्रिल पैन रखा हुआ है गैस पर। इसमें हम थोड़ा सा बटर ऐड करेंगे। आप बटर के बजाय ऑयल या फिर घी का इस्तेमाल कर सकते हो और ग्रिल पैन के बजाय आप यहाँ पर नॉर्मल तवा या फिर नॉर्मल पैन भी ले सकते हो। और अब ये सैंडविच पैन के ऊपर रख करके हम इसको एक से दो मिनट के लिए सेकेंगे लो फ्लेम पर। एक से दो मिनट ही काफ़ी होंगे। और दो मिनट के बाद हम इसकी दूसरी साइड पर भी थोड़ा सा बटर लगाएंगे, जिससे कि दूसरी साइड भी जब ग्रिल होगी तो इस पर भी बहुत अच्छा सा कलर आएगा, इसके ऊपर भी बहुत अच्छे से मार्क्स आएंगे। अब हम एहतियात के साथ इसकी साइड को पलट देंगे और पलट करके हम दूसरी साइड को भी एक से दो मिनट के लिए सेकेंगे लो फ्लेम पर। तो बहुत ज़्यादा भी आप इसको मत सेकिएगा, वरना फिर सैंडविच जो है वो जल सकता है। और अगर आपके पास ग्रिलर हो, टोस्टर हो, तो आप उसमें डायरेक्ट भी इसको सेक सकते हो। अब यहाँ पर देखिए तकरीबन दो मिनट हो गए हैं दूसरी साइड को भी इसमें सेकते हुए। तो अब हमारा सैंडविच तो है तैयार सर्व करने के लिए। देखिए ज़बरदस्त और मज़े का लग रहा है ये। तो चलिए इसको फटाफट से गर्मा गर्म सर्व कर लेते हैं। तो बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त रेसिपी है ये। आप रमज़ान में इफ़्तार के लिए, इफ़्तार की दावतों के लिए इस रेसिपी को बहुत ही आसानी के साथ ट्राई कर सकते हो। क्रंची, क्रिस्पी और बहुत ही मज़े के फ्लेवर वाला ये चिकन तंदूरी सैंडविच जो है वो खाने में जितना ज़्यादा मज़े का लगता है, बनाने में उससे कहीं ज़्यादा ये आसान है। और आप इस सैंडविच को एज ए इवनिंग स्नैक बना सकते हो, ब्रेकफास्ट में बना सकते हो, बच्चों को आप लंच बॉक्स में भी बना कर दे सकते हो। बच्चों को भी ये बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। बहुत ही आसान सी रेसिपी है, ट्राई इसको एक बार ज़रूर कीजिएगा। और अगर रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ इसको लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। तो फिर इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और बहुत ही अच्छी सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाएंगे बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार से एकदम क्रिस्पी से iftar special कीमे के समोसों की रेसिपी। इफ्तार में समोसे बनना तो लाजमी होता है। बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार से और बहुत ही क्रिस्पी और क्रंची से, बहुत ही चटपटे से ये समोसे जो है वो बनकर तैयार होते हैं। बनाने में ये बहुत ही ज़्यादा आसान है। आप इनको एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा। आप इनको इफ्तार के लिए इफ्तार की दावतों में बना सकते हो। तो फिर चलिए फटाफट से रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर मैंने एक कढ़ाई रखी हुई है गैस पर। इसमें हम एक से दो टेबलस्पून की जितना ऑयल ऐड करेंगे। ऑयल को गर्म कर लीजिए। उसके बाद हम इसमें आधा किलो की जितना कीमा ऐड करेंगे। तो यहाँ पर कीमा जो है वो बहुत बारीक लीजिएगा या फिर कीमे को एक बार मिक्सी में पीस कर एकदम बारीक कर लीजिएगा। अब हम कीमे को मीडियम फ्लेम पर भूनेंगे स्टर करते हुए और इसी के साथ हम इसमें एक टीस्पून भरकर नमक और आधा टीस्पून हल्दी का पाउडर और इसी के साथ एक टेबलस्पून अदरक और लहसुन का पेस्ट ऐड करेंगे। और इन मसालों के साथ हम कीमे को मीडियम टू हाई फ्लेम पर स्टर करते हुए भूनेंगे। तो कीमे को इस तरह से तोड़ते हुए, इस तरह से इसको मिक्स करते हुए भून लीजिए, जिससे कि कीमे के जो है छोटे-छोटे से टुकड़े बन जाएंगे। और इसी तरह से कीमे को तीन से चार मिनट के लिए भून लीजिए अदरक, लहसुन, नमक और हल्दी के साथ। अब यहाँ पर देखिए कीमा जो है अच्छे से भुन गया है, इसका कलर भी चेंज हो गया है। तो हम इसमें बाकी के मसाले ऐड करेंगे। तो इसमें एक टीस्पून लाल मिर्च का पाउडर और एक टीस्पून धनिया पाउडर और एक टीस्पून डालेंगे इसमें भुना कुटा ज़ीरा और इसी के साथ इसमें आधा टीस्पून गरम मसाला पाउडर ऐड कर लीजिए। और यहाँ पर मैं एक टीस्पून चिली फ्लेक्स ऐड कर रही हूँ। तो नमक और मिर्ची जो है वो आप अपने टेस्ट के मुताबिक कम या ज़्यादा कर सकते हो। मिला देंगे अच्छी तरह से और लो फ्लेम पर हम कीमे को इन मसालों के साथ मिलाते हुए पकाएंगे। तो अच्छी तरह से इनको मिक्स कर लीजिए ताकि मसाले जो है वो कीमे के साथ अच्छे से मिक्स हो जाए, अच्छे से मिल जाए। और उसके बाद हम कीमे को कवर कर कर पकाएंगे, जिससे कि कीमे में अगर कोई थोड़ी बहुत कसर रह जाएगी तो वो पूरी हो जाएगी। वैसे हमने एकदम बारीक कीमा लिया है, इसको पकने में बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, बस पाँच से सात मिनट काफ़ी होंगे। अब देखिए यहाँ पर कीमे को पकते हुए तकरीबन सात से आठ मिनट हो गए हैं और यहाँ पर ये बहुत ही ड्राई हो गया है। तो कीमे में ज़रा सा भी मॉइस्चर नहीं होना चाहिए। देखिए इस तरह से एकदम बिखरा बिखरा सा ये मिक्सचर हमारा बनकर तैयार हुआ है। तो इस पॉइंट पर हम इसमें तीन से चार हरी मिर्चें और दो मीडियम साइज़ का प्याज ऐड करेंगे, इस तरह से बारीक कट किया हुआ। अब इस वक्त आपको प्याज की क्वांटिटी थोड़ी सी ज़्यादा दिखाई दे रही होगी, लेकिन जैसे जैसे हम इसको थोड़ा सा पकाएंगे तो ये श्रिंक होकर बिल्कुल आधी रह जाएगी। और कीमे में जो है वो प्याज बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है, इसका टेस्ट बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है कीमे के समोसों में। अच्छी तरह से मिलाते हुए हम प्याज को भी कुछ देर के लिए कीमे के साथ पकाएंगे ताकि इसमें थोड़ा बहुत जो मॉइस्चर होगा तो वो भी ख़त्म हो जाएगा।
और आधा नींबू का रस इसमें ऐड कर लीजिए, इससे बहुत ही अच्छा सा चटपटा सा फ्लेवर आएगा समोसों में। और अगर आप फ़ौरन ही समोसे बना रहे हो तो आपको प्याज को कीमे में मिलाकर पकाने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन अगर आप इसको स्टोर करना चाहते हो तो प्याज को ज़रूर पका लीजिएगा, क्योंकि प्याज में जो है वो मॉइस्चर होता है, इससे समोसे ख़राब हो सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर प्याज को मैंने दो से तीन मिनट के लिए पका लिया है कीमे के साथ और ये प्याज जो है ट्रांसलूसेंट हो गई है और अपनी क्वांटिटी से ये बिल्कुल आधी रह गई है और कीमे के मिक्सचर में बिल्कुल भी अब मॉइस्चर बाकी नहीं रह गया है। तो इस पॉइंट पर हम इसमें एक मुट्ठी के जितना बारीक कटा हुआ हरा धनिया, आधी मुट्ठी के जितना पुदीना डालेंगे बारीक कट करके। तो आखिर में हम इसमें डालेंगे ये हरा धनिया और पुदीना और गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और इसको पहले अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए। उसके बाद आप इस मिक्सचर को पहले अच्छी तरह से ठंडा हो जाने दीजिए। उसके बाद हम इसके समोसे बनाकर तैयार करेंगे। अब यहाँ पर देखिए आधे घंटे के लिए मैंने इसको ऐसे ही छोड़ दिया था, काफ़ी अच्छे से ये ठंडा हो गया है और इसका टेक्सचर भी आप देख सकते हो, बिल्कुल भी इसमें मॉइस्चर नहीं है। और यहाँ पर थोड़े से मैदे में मैंने पानी मिला करके इसकी एक थिक सी पेस्ट बनाकर तैयार कर ली है। इसको हम समोसों को सील करने में यूज़ करेंगे। और यहाँ पर मैंने कुछ समोसे शीट्स लिए हैं जो कि रेडीमेड है। आप इसको बहुत ही आसानी के साथ घर में भी बनाकर तैयार कर सकते हो। अब हम क्या करेंगे कि एक शीट लेकर के बाकी की शीट को हम गीले कपड़े से कवर कर कर रख देंगे। और अब हम इस समोसे की शीट को इस तरह से फोल्ड करेंगे। देखिए इस तरह से जैसे मैं वीडियो में बता रही हूँ, थोड़ा सा मैदे का पेस्ट ले करके इसके एक किनारे पर लगाएंगे और इसको फिर से इस तरह से फोल्ड करेंगे, जिससे कि इसकी एक पॉकेट सी बन जाएगी। और इस पॉकेट में हम एक से डेढ़ टीस्पून के जितना कीमे का मिक्सचर ऐड करेंगे, तो बहुत ज़्यादा भी आप इसकी फिलिंग मत करिएगा। देखिए इस तरह से इसको सेट कर लीजिए और इसके ऊपर इस तरह से मैदे की पेस्ट लगा लीजिए, तो बहुत अच्छे से लगाइएगा ताकि ये अच्छी तरह से सील हो सके। अब इसको देखिए इस तरह से फोल्ड कर लीजिए और बहुत ही आसानी के साथ बहुत ही परफेक्ट शेप का हमारा समोसा जो है वो बनकर तैयार हो गया है। और इसी तरह से हम सारे समोसे बनाकर तैयार कर लेंगे। देखिए एक और हम बना लेते हैं। तो इस तरह से शीट लेकर इसको पहले इस तरह से फोल्ड कर लीजिए, उसके बाद इसके ऊपर मैदे की पेस्ट लगाएंगे एक किनारे पर, तो बहुत अच्छे से लगाइएगा और इसको इस तरह से प्रेस कर दीजिए ताकि इसमें कोई भी जगह खाली ना रहे। और इसके अंदर एक से दो टीस्पून के जितना कीमे का मिक्सचर फिल कर कर इसको फिर से हम मैदे की पेस्ट लगाकर सील कर देंगे। तो स्टफिंग आप बहुत ज़्यादा मत करिएगा, वरना फिर ये समोसा जो है वो फट सकता है और स्टफिंग बाहर आ सकती है। और उसके किनारों को अच्छी तरह से सील करिएगा, वरना फिर इसमें ऑयल जा सकता है। अब देखिए यहाँ पर मैंने सारे बनाकर तैयार कर लिए हैं और इस पॉइंट पर आप इनको ज़िप लॉक बैग में डाल करके डीप फ्रीज़र में स्टोर कर सकते हो महीना डेढ़ महीने के लिए। और अब हम चलते हैं इनको फ्राई करने की तरफ। तो कढ़ाई में मैंने ऑयल को मीडियम फ्लेम पर गर्म कर लिया है और एक एक करके सारे समोसे हम इसमें डाल देंगे। तो एक बार में जितने आ रहे हैं उतने ही डालिएगा और आपने गैस की फ्लेम को मीडियम ही रखना है। हाई फ्लेम पर ये ऊपर से ज़्यादा डार्क हो जाएंगे, अंदर से कच्चे ही रह जाएंगे, तो इसलिए इनको मीडियम फ्लेम पर ही फ्राई कीजिएगा। और डाल करके इनको कुछ देर के बाद हम पलट देंगे।
और इसी तरह से अलटते पलटते हुए हम इनको मीडियम फ्लेम पर फ्राई करेंगे, जिससे कि ये अच्छे से क्रिस्पी भी हो जाएंगे और इन पर अच्छा सा गोल्डन सा कलर भी आ जाएगा। तो हमें इसका कलर बहुत ज़्यादा डार्क नहीं करना है। अब देखिए इन पर अच्छा सा गोल्डन सा कलर आने लगा है, तो इनको स्टर कर लीजिए और इनको कुछ देर के लिए और फ्राई कर लेंगे ताकि थोड़ा सा डार्क कलर इन पर आ जाए। बहुत ज़्यादा डार्क हमें इसको नहीं करना है। और इसी तरह से मीडियम फ्लेम पर हम इनको फ्राई करते जाएंगे। और यहाँ पर टोटल इनको फ्राई करते हुए चार से पाँच मिनट हो गए हैं और बहुत अच्छे से ये क्रिस्पी हो गए हैं। अच्छा सा इन पर कलर भी आ गया है, तो इनको ऑयल में से निकाल लीजिए और इनको एक छलनी में रख लीजिएगा ताकि एक्स्ट्रा ऑयल होगा तो वो निकल जाएगा। और इसी तरह से हम सारे समोसों को फ्राई कर लेंगे। और बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त और मज़ेदार से और बहुत ही आसानी के साथ बन जाने वाले ये समोसे, जो कि इफ्तार में सभी को बहुत ही ज़्यादा पसंद आते हैं। फिर ट्राई ज़रूर कीजिएगा इस आसान सी और मज़ेदार सी कीमे के समोसों की रेसिपी को। आप इनको टोमेटो केचप या फिर पुदीने धनिए की चटनी के साथ सर्व कर सकते हो। आप इनको बना करके महीना डेढ़ महीने तक स्टोर भी कर सकते हो। ट्राई ज़रूर कीजिएगा और अगर रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ इसको लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। फिर इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और बहुत ही अच्छी सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाएंगे बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार से iftar special पिज़्ज़ा कटलेट्स की रेसिपी। आप इसको बहुत ही आसानी के साथ इफ्तार के लिए या फिर इफ्तार की दावतों के लिए बनाकर तैयार कर सकते हो। एकदम बेकरी स्टाइल में ये पिज़्ज़ा कटलेट्स जो है वो बनकर तैयार होते हैं। खाने में तो ये बहुत ही ज़्यादा मज़े के लगते हैं। बहुत ही ज़्यादा आसान रेसिपी है, ट्राई इसको एक बार ज़रूर कीजिएगा। तो फिर चलिए फटाफट से रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर मैंने कढ़ाई रखी हुई है गैस पर। इसमें हम एक से दो टेबलस्पून की जितना ऑयल डालेंगे। ऑयल को गर्म करने के बाद हम इसमें दो सौ पचास ग्राम की जितनी बॉईल करके श्रेड की हुई चिकन ऐड करेंगे। तो चिकन को मैंने सिर्फ आधा टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट डालकर बॉईल किया था। मिला देंगे अच्छी तरह से और हम चिकन को एक से दो मिनट के लिए भूनेंगे ऑयल में मीडियम फ्लेम पर। और उसके बाद हम इसमें एक टीस्पून डालेंगे नमक। तो नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से डालिएगा। एक टीस्पून काली मिर्च का पाउडर और एक टीस्पून कुटी हुई लाल मिर्चें ऐड कर लीजिए। इसकी बजाय आप लाल मिर्च का पाउडर भी डाल सकते हो। मिला देंगे अच्छी तरह से और लो फ्लेम पर हम इसको कुछ सेकंड के लिए पकाएंगे ताकि मसाले सब चिकन के साथ अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। और उसके बाद हम इसमें कुछ वेजिटेबल्स ऐड करेंगे। तो यहाँ पर मैंने एक प्याज, एक टमाटर और एक कैप्सिकम को इस तरह से टुकड़ों में कट कर लिया है, वो इसमें डालेंगे। यहाँ पर आप अपनी पसंद के दूसरे वेजिटेबल जैसे कि येलो और रेड कैप्सिकम भी डाल सकते हो। मिला देंगे अच्छी तरह से और हाई फ्लेम पर हम इन वेजिटेबल्स को सिर्फ एक से डेढ़ मिनट के लिए पकाएंगे चिकन के साथ, जिससे कि ये वेजिटेबल्स जो है वो चिकन के साथ अच्छी तरह से मिक्स भी हो जाएगी और थोड़ा सा ये भुन भी जाएंगी। और अब इसमें डालेंगे आधा कप की जितना बॉइल्ड स्वीट कॉर्न और इसी के साथ यहाँ पर मैं दो टेबलस्पून ग्रीन ऑलिव्स और दो टेबलस्पून ब्लैक ऑलिव्स और थोड़े से हेलेपिनोस और रेड पेपरिका ऐड कर रही हूँ। इसमें से जो भी चीज़ अगर आपके पास अवेलेबल ना हो तो फिर आप उनको स्किप कर दीजिएगा।
एक टेबलस्पून भरकर डालेंगे इसमें ऑरिगेनो और इन सारी चीज़ों को बहुत अच्छी तरह से मिलाएंगे हम मीडियम टू हाई फ्लेम पर। और अच्छी तरह से मिलाते हुए अब हम इनको कुछ सेकंड्स के लिए भूनेंगे, कुछ सेकंड्स के लिए पकाएंगे, जिससे कि ये सारे मसाले और तमाम चीज़ें अच्छी तरह से एक दूसरे में मिलजुल जाएंगी और अच्छी तरह से पक भी जाएंगी। और उसके बाद हम इसमें पिज़्ज़ा सॉस ऐड करेंगे। तो यहाँ पर मैं तकरीबन तीन से चार टेबलस्पून की जितना पिज़्ज़ा सॉस ऐड कर रही हूँ। इसकी बजाय आप टोमेटो केचप भी डाल सकते हो, लेकिन उससे फ्लेवर उतना ज़्यादा अच्छा नहीं आता है। पिज़्ज़ा सॉस डालने से फ्लेवर इसमें बहुत ही ज़्यादा अच्छा आएगा। इसको भी अच्छी तरह से मिला देंगे हम। गैस की फ्लेम को इस वक्त लो कर लीजिए और बस अच्छी तरह से इसको मिक्स कर लीजिए। और उसके बाद हमें इसको बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है। जब ये अच्छे से मिक्स हो जाएगा तो गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर दीजिए और इसको एक साइड पर रख दीजिए ताकि ये काफ़ी अच्छे से ठंडा हो जाए। और जब तक ये ठंडा हो रहा है तो हम दूसरी तैयारियां कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने पाँच से छः मीडियम साइज़ के आलूओं को बॉईल कर लिया है और अब हम इन आलूओं को ग्रेट कर लेंगे। तो आप इस तरह से ग्रेटर की मदद से इनको कद्दूकश कर लीजिए या फिर आप इनको अच्छी तरह से मैश कर लीजिएगा। बस आलूओं में कोई भी बड़ा टुकड़ा नहीं होना चाहिए। देखिए, इनको अच्छी तरह से मैश कर लीजिए। और यहाँ पर आपने आलूओं को बॉईल करने के बाद पहले अच्छी तरह से ठंडा करना है, उसी के बाद आप इनको मैश कीजिएगा। अब हम इसमें आधा टीस्पून या फिर टेस्ट के अकॉर्डिंग डालेंगे नमक और आधा टीस्पून इसमें काली मिर्च का पाउडर ऐड कर लीजिए। और इसी के साथ ही इसमें बाइंडिंग के लिए मैं दो टेबलस्पून कॉर्नफ्लोर ऐड कर रही हूँ और डाल करके इन तमाम चीज़ों को हम अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। तो अच्छी तरह से फोर्क की मदद से या फिर हाथों की मदद से इनको मिक्स कर लीजिए ताकि कॉर्नफ्लोर जो है वो आलू में अच्छे से मिल जाए, अच्छे से इसमें बाइंडिंग आ जाए और ये एकदम डो की शक्ल में आ जाए। और आलूओं को ठंडा करने के बाद ही आपने ये सारी चीज़ें इसमें शामिल करनी है, वरना फिर आलूओं में पानी आ जाएगा, ये फिर डो जो है वो ख़राब हो जाएगा। अब देखिए अच्छी तरह से ये मिक्स हो गया है और चिकन की स्टफिंग भी यहाँ पर काफ़ी अच्छे से ठंडी हो गई है। और यहाँ पर मैंने पिज़्ज़ा चीज़ लिया है, ये मोज़रेला और चेदर चीज़ मिक्स है। तो अब हम इसके कटलेट्स बनाएंगे। तो आलू का मिक्सचर थोड़ा सा हाथों में ले करके इस तरह से राउंड बॉल बना लीजिए। उसके बाद हम इसको हथेली में रख करके इस तरह से फ्लैट कर लेंगे और बिल्कुल इसको फ्लैट शीट की तरह बना लीजिए। देखिए इस तरह से उंगलियों की मदद से इसको अच्छी तरह से प्रेस कर लीजिए और इसको बिल्कुल पतला सा बना लीजिए। उसके बाद हम इसमें ये चिकन की स्टफिंग रखेंगे। तो दो से तीन टेबलस्पून की जितनी आप रख सकते हो। और उसके बाद हम इसके ऊपर ये पिज़्ज़ा चीज़ ऐड करेंगे। तो चीज़ भी आप अपनी पसंद के हिसाब से कम या ज़्यादा डाल सकते हो और अपनी पसंद का कोई दूसरा चीज़ भी आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हो। और डाल करके हम इसको इस तरह से फोल्ड कर लेंगे। जिस तरह के हम कचौरी बनाते हैं बिल्कुल उसी तरह से हमें इसको फोल्ड करना है। देखिए अभी अच्छी तरह से रोल की शक्ल में आ गया है। और कहीं से भी आपको ये खुला हुआ दिखाई दे रहा हो तो थोड़ा सा आलू का मिक्सचर इस तरह से इसके ऊपर लगा दीजिए और अच्छी तरह से ये पैक हो जाएगा।
और इसी तरह से हम सारे ही बनाकर तैयार कर लेंगे। और यहाँ पर देखिए मैंने सारे ही बना लिए हैं और इतने मिक्सचर में हमारे बड़े साइज़ के छः कटलेट्स बनकर तैयार हुए हैं। अब हम चलते हैं इनकी कोटिंग की तरफ। तो इनकी कोटिंग के लिए सबसे पहले एक बोल में पाँच से छः टेबलस्पून की जितना मैदा ऐड कर लीजिए और इसी के साथ इसमें एक से दो पिंच के जितना नमक डालेंगे और आधा टीस्पून के जितना इसमें चिली फ्लेक्स ऐड कर लीजिए। आप चिली फ्लेक्स के बजाय काली मिर्च का पाउडर डाल सकते हो। अच्छी तरह से इनको मिला देंगे और अब हम इसमें पानी डालेंगे। तो थोड़ा थोड़ा करके पानी डालिए और इसकी एक लम्प फ्री स्लरी बनाकर तैयार कर लीजिए। तो ये स्लरी बहुत ज़्यादा पतली या फिर बहुत ज़्यादा गाढ़ी नहीं होनी चाहिए। देखिए इस तरह से ये होनी चाहिए। इसको रख देंगे एक साइड पर। अब ये जो कटलेट्स हमने बनाकर रखे हुए थे इसको हम मैदे की स्लरी में डिप करेंगे। तो अच्छी तरह से इसको दोनों साइड से डिप कर लीजिए। उसके बाद हम इसको उठा करके ब्रेड क्रम्स में कोट कर लेंगे। तो ब्रेड क्रम्स में इसको अलटते पलटते हुए अच्छी तरह से प्रेस करते हुए कोट कर लीजिए ताकि पूरे कटलेट्स पर ब्रेड क्रम की एक लेयर सी बन जाए। देखिए इस तरह से आप चाहो तो यहाँ पर इनकी डबल कोटिंग भी कर सकते हो। और इसी तरह से यहाँ पर देखिए मैंने सारे कटलेट्स बना लिए हैं और इस पॉइंट पर आप इनको एक से दो हफ्तों के लिए डीप फ्रीज़र में स्टोर कर सकते हो। तो अब हम चलते हैं इनको फ्राई करने की तरफ। तो इनको फ्राई करने के लिए एक पैन में ऑयल को मीडियम टू हाई फ्लेम पर पहले अच्छी तरह से गर्म कर लीजिए। उसके बाद जितने कटलेट्स एक बार में आ रहे हैं उतने पैन में डाल दीजिए और डाल करके आप इनको मीडियम टू हाई फ्लेम पर ही फ्राई कीजिए। और तकरीबन एक से दो मिनट के बाद इन पर थोड़ा सा कलर आने लगा है तो इनकी साइड्स को चेंज कर लेंगे और इनको मीडियम टू हाई फ्लेम पर ही हम लगातार फ्राई करते जाएंगे। तो आपने इनको लो या फिर लो मीडियम फ्लेम पर फ्राई नहीं करना है, मीडियम टू हाई फ्लेम पर इनको जब तक फ्राई कर लीजिए जब तक कि इन पर अच्छा सा गोल्डन सा कलर नहीं आ जाता। तो बहुत ज़्यादा भी आप इनको डार्क मत करिएगा। अब देखिए बहुत अच्छे से ये फ्राई हो गए हैं, बहुत अच्छा सा इन पर कलर आ गया है। तो इनको ऑयल में से निकाल देंगे और निकाल करके आप इनको गर्मा गर्म सर्व करिएगा। और इसी तरह से ही हम दूसरे सारे कटलेट्स जो है वो फ्राई कर कर रख लेंगे। और इसी के साथ देखिए बहुत ही मज़ेदार और बहुत ही ज़्यादा चीज़ी और बहुत ही टेस्टी से पिज़्ज़ा कटलेट्स जो है वो बनकर तैयार हो गए हैं। तो रमज़ान में इफ्तार के लिए, इफ्तार की दावतों के लिए आप इनको ट्राई ज़रूर कीजिएगा। रेसिपी अगर पसंद आई हो तो प्लीज़ इसको लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। फिर इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और बहुत ही अच्छी सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाएंगे बहुत ही ज़्यादा आसान और बहुत ही मज़ेदार से अंडे के पकौड़ों की रेसिपी। एग पकौड़ा तो आपने कई तरह से बनाया होगा, इस तरह से एक बार बनाकर देखिए, बहुत ही ज़्यादा मज़े के, क्रिस्पी और टेस्टी ये बनकर तैयार होते हैं। रमज़ान में इफ्तार के लिए इनको ट्राई ज़रूर कीजिएगा। थोड़े से अंडों से बहुत सारे पकौड़े बनकर तैयार हो जाते हैं। तो फिर चलिए फटाफट से रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर मैंने पाँच से छः मीडियम साइज़ की प्याज को इस तरह से पतला पतला और लंबा लंबा कट कर लिया है।
और इसके बाद हम क्या करेंगे कि प्याज में एक टीस्पून के जितना नमक डालेंगे। तो नमक आप यहाँ पर अपने टेस्ट के हिसाब से डालिएगा। और नमक डाल करके हम प्याज के साथ नमक को पहले अच्छी तरह से मैश करते हुए मिक्स करेंगे, जिससे कि प्याज में जो भी एक्स्ट्रा मॉइस्चर होगा तो वो निकलेगा। और इसी के साथ प्याज जो है वो थोड़ी सी सॉफ्ट भी हो जाएगी। जब हम बाद में इसमें बेसन ऐड करेंगे तो इसमें अच्छी बाइंडिंग आएगी। अब देखिए इसको रख देते हैं एक साइड पर 10 से 15 मिनट के लिए। अब यहाँ पर मैंने 5 से 6 उबले हुए अंडे लिए हैं। अंडों को हम पहले कट कर लेंगे। देखिए इस तरह से अंडों को चाकू की मदद से पहले दो हिस्सों में कट कर लीजिए। उसके बाद हम इन अंडों को फिर से कट करेंगे। तो इस तरह से इनको सेंटर में से कट कर लीजिए। तो यहाँ पर मैंने अंडों को लंबा लंबा कट किया है और एक अंडे में से हमारे चार पीसेस निकल कर आ गए हैं। देखिए इस तरह से। और अब इसी तरह से सारे अंडों को हम कट कर कर रख लेंगे। और ये एकदम बजट फ्रेंडली रेसिपी है। थोड़े से अंडों में से बहुत सारे पकौड़े बनकर तैयार हो जाते हैं। अब यहाँ पर देखिए प्याज भी काफ़ी अच्छे से सॉफ्ट हो गई है। तो अब हम इसमें बाकी की चीज़ें ऐड करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर मैं इसमें एक टेबलस्पून मोटा कुटा हुआ धनिया ऐड कर रही हूँ। इसी के साथ मैं इसमें एक टीस्पून डाल रही हूँ चिली फ्लेक्स। आप इसकी बजाय लाल मिर्च का पाउडर भी डाल सकते हो। एक टीस्पून इसमें भुना कुटा ज़ीरा ऐड कर लीजिए। और इसी के साथ दो से तीन हरी मिर्चों को इस तरह से मैंने मोटा मोटा कूट लिया है, वो इसमें डालेंगे। और इसी के साथ इसमें बहुत सारा बारीक कटा हुआ हरा धनिया ऐड कर लीजिए, इससे फ्लेवर बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है। और अब हम इसमें आधा टीस्पून डालेंगे अदरक और लहसुन का पेस्ट। इसी के साथ एक कप इसमें बेसन ऐड कर लीजिए। तो बेसन को अच्छी तरह से छान कर लीजिएगा और डाल करके अब हम इन सारी चीज़ों को प्याज के साथ अच्छी तरह से मिलाएंगे। तो थोड़ा सा इसको मैश करते हुए मिलाइएगा, जिससे कि जो प्याज में से पानी निकला है उसमें बेसन अच्छी तरह से मिक्स हो जाएगा और हमारे पकौड़ों के मिक्सचर में अच्छी बाइंडिंग आएगी। और क्योंकि हमने इसमें नमक पहले से ही ऐड किया हुआ है तो इस पॉइंट पर हमें इसमें नमक डालने की ज़रूरत नहीं है। देखिए ये अच्छी तरह से मिक्स हो गया है। तो हाथों को अच्छी तरह से वॉश करने के बाद ऑयल लगा लीजिए और पकौड़ों का मिक्सचर थोड़ा सा इस तरह से ले करके इसको पहले राउंड कर लीजिए। उसके बाद हम हथेलियों के बीच में रख करके इसको उंगलियों की मदद से थोड़ा सा फ्लैट कर लेंगे। और एक अंडे का पीस इस तरह से सेंटर में रखकर अब इसको पकौड़ों के मिक्सचर से इस तरह से कवर कर दीजिए। और अगर ये कहीं से खुल रहा हो तो थोड़ा सा पकौड़ों का मिक्सचर इसके ऊपर लगा लीजिएगा और थोड़ा सा हाथों की मदद से इसको रोल कर लीजिए। और एक अंडा पकौड़ा हमारा बनकर तैयार हो गया है। देखिए इसी तरह से हम पाँच से छः बना लेंगे। सारे एक साथ मत बनाइएगा, थोड़े थोड़े से बनाते जाइए और इनको फ्राई करते जाइए। अब यहाँ पर देखिए कढ़ाई में मैंने ऑयल को मीडियम फ्लेम पर गर्म कर लिया है। यहाँ पर हमें ऑयल का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा नहीं करना है और एक एक करके ये पकौड़ा जो है वो ऑयल में डालकर हम मीडियम फ्लेम पर फ्राई करेंगे। तो मीडियम फ्लेम पर ही फ्राई कीजिएगा, जिससे कि ये हर तरफ से अच्छी तरह से फ्राई होगा। ज़्यादा हाई फ्लेम पर ये ऊपर से जल जाएगा, अंदर से ये कच्चा ही रह जाएगा। और कुछ देर के बाद हम इसकी साइड्स को चेंज करेंगे और हम इसको अलटते पलटते हुए मीडियम फ्लेम पर फ्राई कर लेंगे जब तक कि इस पर अच्छा सा गोल्डन ब्राउन सा कलर नहीं आ जाता और अच्छी तरह से ये क्रिस्पी और बहुत अच्छे से ये पक नहीं जाता।
अब यहाँ पर देखिए तकरीबन पाँच से छः मिनट में ही ये अच्छी तरह से फ्राई हो गया है, बहुत अच्छा सा इसके ऊपर कलर आ गया है। तो अब हम इसको ऑयल में से निकाल देंगे और इसी तरह से सारे पकोड़े हम फ्राई करके रख लेंगे। और बहुत ही आसानी के साथ बहुत ही कम खर्च में इतने ढेर सारे पकोड़े जो है वो बनकर तैयार हो जाते हैं। बहुत ही आसान रेसिपी है, इफ्तार के लिए इनको ट्राई ज़रूर कीजिएगा। और आप इन गर्मा गर्म से पकौड़ों को टोमेटो केचप या फिर हरी चटनी के साथ सर्व कर सकते हो। बहुत ही ज़्यादा मज़े के और क्रिस्पी ये बनकर तैयार होते हैं। ट्राई ज़रूर कीजिएगा और अगर रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ इसको लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। फिर इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और बहुत ही अच्छी सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।